नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ जायसवाल सर, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है शिक्षक भर्ती के channel YouTube family Jaiswal coaching centre पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। बात करेंगे पर्यावरण एनसीईआरटी की ईवीएस की क्लास नंबर है आपकी 59 नंबर क्लास है और इस क्लास में हम टॉप 20 क्वेश्चंस की बात करेंगे और बेहतरीन लाजवाब क्वेश्चन करेंगे जो आपका एक नंबर अवश्य कंफर्म कर देगा। आपके संभावित प्रश्न करने जा रहे हैं और इसके पहले साथियों 58 क्लासेज जो हैं हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका आई बटन पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। प्रत्येक क्लास जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्योंकि यह राष्ट्र हित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है। बात करेंगे प्रथम प्रश्न की। आइए शुरुआत करते हैं, 20 क्वेश्चंस की बात करेंगे। प्रथम प्रश्न जो होता है ये हमारे पिछले क्लास का मॉक क्वेश्चन है। दूसरा पृथ्वी सम्मेलन कब और कहाँ हुआ था? जून उन्नीस सौ बानवे रियो डी जेनेरो ब्राज़ील में, जुलाई उन्नीस सौ बानवे नई दिल्ली भारत में, अगस्त 2002 जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में, या सितंबर 2002 न्यूयॉर्क अमेरिका में। तो दूसरा पृथ्वी सम्मेलन जो है कब और कहाँ पर हुआ था, नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। तो अगस्त 2002 जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका। जी हाँ, दूसरा जो सम्मेलन है पृथ्वी सम्मेलन कहाँ पर हुआ? 2002 को अगस्त में हुआ, जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। अब देखिए उसी से रिलेटेड प्रश्न है, हर एक प्रश्न एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, इसलिए कहते हैं पिछले क्लासेज अगर आपने देखा होगा तो इससे पिछले क्लासेस जो है रिलेटेड हमारे प्रश्न होते हैं अगले क्लास पर, क्योंकि कंसेप्ट वाइज प्रश्न होते हैं, डेली वाइज कंसेप्ट प्रश्न कर रहे हैं, क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है और ईवीएस में 25 प्लस का स्कोर प्राप्त करना है। तो उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? नई दिल्ली भारत, जोहान्सबर्ग दक्षिण Africa, Rio de Janeiro Brazil, New York America. तो हमने जस्ट देखिए पिछले क्वेश्चन में दोनों बताया था, आपके सन की भी बात कर रहे थे और किसकी बात कर रहे थे, जगह की भी बात कर रहे थे, लेकिन दूसरे की बात कर रहे थे। वहाँ पे दूसरा था 2002 की बात कर रहे थे। यहाँ पे देखिए अगस्त 2002 को जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका के दूसरा पृथ्वी सम्मेलन। लेकिन साथियों जो आपका उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन हुआ था वह कहाँ हुआ था, यह आपका प्रश्न है। तो आपका जवाब फीडबैक क्या होना चाहिए? रियो डी जेनेरो ब्राजील में। जी हाँ साथियों, उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन कहाँ पर हुआ? Rio de Janeiro Brazil, C option सही हो जाएगा। I hope सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से प्रत्येक प्रश्न को अटेंड कर रहे होंगे, प्रत्येक प्रश्न का फीडबैक कर रहे हैं। साथियों तीसरा प्रश्न है, रियो डी जेनेरो में पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ? चौदह पच्चीस जून उन्नीस सौ इक्यानवे, पाँच से अठारह जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे, तीन से चौदह जून उन्नीस सौ बानवे, दस से बाईस मार्च दो हज़ार।
प्रत्येक शिक्षक बंधु, प्रत्येक गृहिणी, भाई बहन, शिक्षक बंधु सभी का कमेंट सर्वोपरि है, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि है। बात करेंगे थर्ड प्रश्न की कि रियो डी जेनेरो में पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? आपका जवाब होना चाहिए उन्नीस सौ बानवे, लेकिन तीन से चौदह जून की बात करेंगे। जी हाँ, पिछला क्वेश्चन आपका क्या था? उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ? रियो डी जेनेरो ब्राजील में हुआ। लेकिन आपका यह नया प्रश्न क्या बन गया कि रियो डी जेनेरो में पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ? थोड़ा क्या है, प्रश्न को उत्तर को थोड़ा घुमा दिया गया, थोड़ा उल्टा कर दिया गया, उत्तर को प्रश्न और प्रश्न को उत्तर किया गया है। तो आपका जवाब तीन से चौदह जून उन्नीस सौ बानवे। फोर्थ प्रश्न है आपका, ध्यानपूर्वक समझिएगा प्रत्येक प्रश्न को। भारत का सर्वाधिक शोरयुक्त शहर कौन सा है? मुंबई भारत है, जयपुर राजस्थान है, दिल्ली भारत है, लखनऊ उत्तर प्रदेश है, या मध्य प्रदेश भोपाल भी दे दिया जा सकता है, इंदौर दे दिया जा सकता है। तो भारत का सर्वाधिक शोरयुक्त जो शहर होता है दो ही हो सकते हैं, जहाँ पर ज़्यादा भीड़ भाड़ होती होगी, एक तो मुंबई हो सकता है या दिल्ली हो सकती है। लेकिन आप हम बात करेंगे भारत की राजधानी दिल्ली की बात करेंगे, सी ऑप्शन की बात करेंगे। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। पांचवा प्रश्न बेहतरीन प्रश्न, लाजवाब प्रश्न, सिलेक्शन वाला प्रश्न आ चुका है। वीवीआईपी कैटेगरी का प्रश्न है, ध्यानपूर्वक इस प्रश्न को अटेंड कीजिए, फीडबैक कीजिएगा कि विश्व का सर्वाधिक शोरयुक्त शहर कौन सा है? दिल्ली भारत, काहिरा मिस्र, ग्वांगझोउ चीन, मुंबई भारत। देखिए विश्व की बात करें, एनसीईआरटी का प्रश्न है, एट्थ क्लास का यह एनसीईआरटी का क्वेश्चन आपको मिल जाएगा कि विश्व का सर्वाधिक शोरयुक्त जो शहर है ये आपके ग्वांगझोउ चीन की बात करेंगे। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए साथियों बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। आम का सर्वाधिक उत्पादन कौन से राज्य में होता है? तमिलनाडु, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश की बात करेंगे। तो आम का सर्वाधिक उत्पादन कौन से राज्य में होता है? आपका जवाब यूपी की बात करेंगे, उत्तर प्रदेश की बात करेंगे। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। साथियों विंटर चेरी में कौन सा औषधीय पौधा जाना जाता है? अश्वगंधा, गुलाब, लिली या चांदनी की बात करेंगे। सभी कमेंट करेंगे। हम बात करें विंटर चेरी नाम से कौन सा औषधीय पौधा जाना जाता है? तो आपका जवाब अश्वगंधा की बात करेंगे। जी हाँ साथियों, बात करेंगे आठवें प्रश्न की। बेहतरीन प्रश्न है कि प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव से परिचित कराने की सर्वोत्तम शैक्षणिक विधि क्या हो सकती है? जी हाँ, बेहतरीन प्रश्न है, आपके एग्जाम पर पूछा गया प्रश्न है, रिपीटेड प्रश्न है, संभावित प्रश्न है कि प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव से परिचित कराने की सर्वोत्तम जो शैक्षणिक विधि होती है वह वन्यजीव अभयारण्य का भ्रमण है, व्याख्यान के लिए विशेषज्ञ को आमंत्रित करना, पाठ्य पुस्तक का पठन एवं चर्चा या विषय वस्तु पर डॉक्यूमेंट्री फिल्म दिखाना।
तो आप सभी जानते समझते हैं कि इसका राइट आंसर क्या होगा, वन्यजीव अभयारण्य का भ्रमण। जी हाँ, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य वन्यजीव से परिचित कराने की सबसे सर्वोत्तम शैक्षणिक विधि क्या होती है? वन्यजीव अभयारण्य का क्या है, बच्चों का भ्रमण कराया जाए। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है साथियों, स्क्रीन पर प्रश्न आ चुका है कि परमा कल, कल्चर जो है यह क्या है? व्यापारिक खेती है, सिंचित खेती है, परिस्थितिकी खेती है या संरक्षित खेती है? आपका जवाब, आपका फीडबैक, कमेंट सर्वोपरि है, सर्वमान है प्रत्येक शिक्षक बंधु का। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। एग्जाम फतेह करना है, सिलेक्शन पाना है साथियों, प्रत्येक क्लास के सेशन का प्रत्येक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हम बात कर रहे हैं पर्मीकल्चर की बात करेंगे, पर्माकल्चर की बात करेंगे। तो पर्माकल्चर आपके परिस्थितिकी खेती से संबंधित हो जाता है और इसी को पारिस्थितिकी खेती कहा जाता है। दसवां प्रश्न है जो आपके एग्जाम पर यह भी प्रश्न पूछा गया है कि अंगूर की खेती को क्या कहते हैं? Pisciculture, viticulture, horticulture, olericulture. बिल्कुल यहाँ पर आपको वीवीआईपी कैटेगरी के प्रश्न मिलेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न मिलेंगे जो सिलेक्शन के लिए संभावित प्रश्न रहेंगे। तो अंगूर की खेती को क्या कहा जाता है सभी जानते समझते हैं, आप लोग ज्ञानी सर्वज्ञ व्याख्याता हैं, विटीकल्चर। जी हाँ साथियों, अंगूर की खेती को विटीकल्चर कहा जाता है। अंगूर एक बलवर्धक एवं सौंदर्यवर्धक फल है, इसलिए फलों में अंगूर सर्वोत्तम माना जाता है। ये अंगूर की बेलों पर बड़े-बड़े गुच्छों में उगता है। अंगूर सीधे खाया भी जा सकता है या फिर उससे अंगूरी शराब बनाई जा सकती है, जिसे हाला अर्थात अंग्रेजी में वाइन कहते हैं। यह अंगूर के रस का खामरीकरण करके बनाया जाता है। अगला प्रश्न है, ऑयल जैपर क्या है दोस्तों? शायद हो सकता है पहली बार आप नाम सुन रहे होंगे, लेकिन E V S N C E R T की बेस्ट ये क्वेश्चन है। ऑयल जैपर ctet में आया हुआ प्रश्न है। यह तैलीय पंख तथा बिखरे हुए तेल के उपचार हेतु परिस्थितिकी के अनुकूलन विकसित प्रौद्योगिकी है। यह समुद्र के भीतर तेल अन्वेषण हेतु विकसित अत्याधुनिकी प्रौद्योगिकी है। यह आनुवंशिक इंजीनियरिंग से निर्मित उच्च मात्रा में जैव ईंधन प्रदान करने वाली मक्का की किस्म है। यह तेल के कुओं में आकस्मिक उपजी लपटों को नियंत्रित करने वाली अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी है। तो आपका जवाब क्या होना चाहिए, आपका फीडबैक क्या है? अगर आप जानते हैं तो अवश्य कमेंट कीजिएगा। ऑयल जैपर जो होता है यह तैलीय पंख तथा बिखरे हुए तेल के उपचार हेतु पर इसी के अनुकूलन विकसित एक प्रौद्योगिकी है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा।
आइए साथियों बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। बेहतरीन प्रश्न, लाजवाब प्रश्न, सिलेक्शन वाला प्रश्न, संभावित प्रश्न आ चुका है। बाघों की संख्या 2020 में कितनी थी? चौदह सौ ग्यारह, पच्चीस सौ सत्रह, उनतीस सौ सड़सठ या उनतालीस सौ सड़सठ। नीचे कमेंट बॉक्स है, फटाफट कमेंट कीजिएगा, फीडबैक कीजिएगा। तो बाघों की संख्या जो है 2020 में है वह कितनी है? आपका जवाब अगर उनतीस सौ सड़सठ है, कितनी बात करेंगे? उनतीस सौ सड़सठ की बात करेंगे। तो बाघों की संख्या 2000 में कितनी है? उनतीस सौ सड़सठ। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। पूरे विश्व में बाघ संरक्षण के संबंध में जागरूकता फैलाने के लिए प्रतिवर्ष 29 जुलाई को उनकी उत्तरजीविता हमारे हाथों में है। यह क्या है? एक थीम थी और इसी थीम के साथ मनाया जाता है विश्व वन्यजीव कोष डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के अनुसार संपूर्ण विश्व में बाघों की संख्या मात्र टोटल उनतालीस सौ है, जिसमें भारत में उनतीस सौ सड़सठ केवल भारत में है। भारत विश्व विजयी हमारा देश कहलाता है। और आप जानते हैं यह जो रिकॉर्ड है दो ट्वेंटी ट्वेंटी के अकॉर्डिंग है, 2020 के रिकॉर्ड की बात करेंगे। सबसे ज़्यादा बाघ किस राज्य में पाया जाता है? कर्नाटक, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड। सभी को पता होगा, एक नाम या एक प्रश्न हम कर चुके हैं, वह है टाइगर स्टेट। टाइगर स्टेट के नाम से कौन जाना जाता है सभी लोग जानते हैं। अर्थात सबसे ज़्यादा बाघ किस राज्य में पाया जाता है, हम बात करेंगे एमपी अर्थात मध्य प्रदेश, जो भारत का दिल कहे जाने वाला राज्य कहलाता है। C option is the right answer, correct answer. देश में टाइगर स्टेट के नाम से मशहूर मध्य प्रदेश में इन दिनों बाघों की गणना की प्रक्रिया चल रही है। वर्तमान की बात करेंगे, टू ट्वेंटी ट्वेंटी टू की बात करेंगे, 2022 की बात कर रहे हैं। इनकी संख्या बढ़कर लगभग 700 हो सकती है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार तीन साल पहले वर्ष 2018 में बाघों की गणना में राज्य में जो है 526 बाघ होने की पुष्टि हुई थी। मध्य प्रदेश की बात करेंगे और यह संख्या देश में सबसे अधिक थी। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारत में बाघों की संख्या कितनी है? तो ये हम प्रश्न कर चुके हैं, चाहे बाघों की संख्या पूछा जाए चाहे भारत में पूछा जाए तो भारत का ही पूछा जाएगा या कि फिर विश्व का पूछा जाएगा। ठीक है, तो विश्व में उनतालीस सौ लगभग हैं और भारत में आपके कितने हैं? उनतीस सौ सड़सठ। अगला प्रश्न है साथियों, बहुत ही बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है और ट्वेंटी में से जितना भी आप लोगों का फीडबैक हो, टेन प्लस हो, ट्वेल्व प्लस हो या फिफ्टीन एबव, जितना भी स्कोर हो, प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु का कमेंट सर्वोपरि है। आपका कमेंट फीडबैक सर्वमान्य है। साथियों, हिडिंबा देवी मंदिर कहाँ है? ये भी आपके एनसीईआरटी के प्रश्न है और ctet में आया हुआ प्रश्न है, आपके एग्जाम पर संभावित प्रश्न है। तो हिडिंबा देवी मंदिर कहाँ है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हिमाचल, गुजरात।
जिनको भैया चाहिए, अभी तो समय नहीं है रिवीजन के लिए, लेकिन मैं जनवरी से आपको बता रहा हूँ कि एनसीईआरटी थर्ड क्लास से लेके अगर एट्थ क्लास तक की आपने एनसीईआरटी की बुक अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे तो सिलेक्शन की बात क्या है, 120 प्लस के स्कोर आप लोग आसानी से पा सकते थे। लेकिन अब बुक पढ़ने का समय नहीं है, अब केवल क्वेश्चन और रिमाइंड करने का, प्रैक्टिस करने का समय है। तो हिडिंबा देवी मंदिर कहाँ पर है, हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की। और हिमाचल प्रदेश के कहाँ पर है, मनाली में है। यह एक प्राचीन गुफा मंदिर है जो भारतीय महाकाव्य महाभारत की भीम की पत्नी हिडिंबी देवी को समर्पित है, जिसका वर्णन महाभारत में भीम की पत्नी के रूप में मिलता है। और यह मनाली में सबसे लोकप्रिय मंदिरों में से एक है और इसे ढुंगरी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है या ढुंगरी टेम्पल के नाम से जाना जाता है। पांच प्रश्न और करते हैं, इस क्लास को कंप्लीट करते हैं। गिर राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? एशियाई हाथी के लिए, शेर के लिए, एशियाई चीता के लिए या मगरमच्छ के लिए प्रसिद्ध है? आपका कमेंट फीडबैक आ चुका है और वह यह है कि गिर राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? वह साथियों एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, गिर शेर परियोजना कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश की बात करेंगे, गुजरात की बात करेंगे, उत्तर प्रदेश की बात करेंगे, सिक्किम की बात करेंगे। साथियों हमने पिछले प्रश्न पर क्या किया कि गिर राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है, तो ये हमने जान लिया कि एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। लेकिन अगर आपके एग्जाम पर यह प्रश्न आ गया कि गिर शेर परियोजना कहाँ पर स्थित है, तो आपका जवाब, आपका फीडबैक क्या होगा? मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश, सिक्किम। अगर आपका जवाब गुजरात है तो आपको एक नंबर में से एक नंबर पूरे मिलेंगे, अर्थात बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे, जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना। साथियों आपकी जो तैयारी है, प्रिपरेशन है, आउट ऑफ 150 में से 125 पर की चल रही है, एग्जाम फतेह करने की तैयारी चल रही है। अब इस बार का जो पताका है, जो एग्जाम है, फतेह अवश्य करना है, अपने सपने को साकार करना है, अपने माता-पिता के सपने को साकार करना है, जिन्होंने मेहनत कर आपके लिए पैसा दिया, डी एड बी एड कराया, वो सब कुछ आप लोग समझते हैं, आप लोग ही समझ सकते हैं। इसलिए माता-पिता को जो जिसके लिए आपके लिए सब कुछ कर रहे हैं उनके लिए अवश्य पढ़िए, अपने लिए, अपने आने वाली पीढ़ी के लिए सर्वज्ञ सब कुछ अर्पण कर दीजिए, क्योंकि एक महीने की तैयारी आपको सफलता अवश्य हासिल करा सकती है, आपकी ज़िंदगी, आपकी लाइफ चेंज कर सकती है। तो ध्यानपूर्वक प्रत्येक क्लास के प्रत्येक क्वेश्चन को अटेंड कीजिए और फीडबैक कीजिए। तो साथियों गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो हम बात करेंगे गुजरात राज्य की बात करेंगे। अगला प्रश्न दिया गया है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? Rome, Geneva, London, New York.
सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ साथियों, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाना चाहिए? जिनेवा होना चाहिए। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और आने वाले प्रश्न पर हम भारत की भी बात करेंगे। आइए बात कर लेते हैं बीसवां प्रश्न, इसके बाद एक मॉक क्वेश्चन भी किया जाएगा। साथियों, मौसम विज्ञान का संस्थापक किसे माना जाता है? हेनरी फ्रांसिस ब्लैनफर्ड, अरस्तु, प्लेटो, सुकरात। देखिए यहाँ पे संस्थापक शब्द दिया गया है, ठीक है, जनक शब्द नहीं दिया गया है। यहाँ पे मौसम विज्ञान के संस्थापक नाम दिया गया है और संस्थापन आपके अरस्तु है, ये आपको ध्यान देना। आइए जान लेते हैं आज का बेहतरीन मॉक क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? शिमला, नई दिल्ली, गुवाहाटी, चेन्नई। चार बेहतरीन लाजवाब ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं और ये मॉक क्वेश्चन आपको करना है कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, आपको बताना। हमने कहा था ना कि ये प्रश्न भी करेंगे। विश्व का आपने जान लिया, विश्व को हमने क्या जाना, जिनेवा की बात करेंगे, लेकिन भारत का आपका क्या है आपको कमेंट करके बताना है। और साथ ही साथ 15 में से जो भी आप लोगों का फीडबैक हो, स्कोर हो, नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए। अपने प्रिपरेशन को बेहतर कीजिए, तैयारी को बेस्ट कीजिए, सर्वश्रेष्ठ दीजिए और सिलेक्शन पाइए। तो मैं आपके साथ जायसवाल सर जल्द मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।